रहा है कि त्रिभुज ABC में E माध्यिका AD का मध्य बिंदु है, तो हमें ये प्रूव करके दिखाना है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर पहले त्रिभुज ले लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं यहाँ ABC। अच्छा E क्या है, माध्यिका AD, तो यानी कि AD पहले तो माध्यिका दिया है, पहले ये देख लीजिए AD आपकी क्या है, माध्यिका है, यानी कि ये इसको दो बराबर भागों में बांटेगी, यानी इसका क्षेत्रफल इसके बराबर हो जाएगा। और E क्या है, माध्यिका AD का मध्य बिंदु है, इसका मध्य बिंदु कौन है, E है, समझ गए ना। चलिए तो हम लोग यहाँ से ऐसे अगर मिला देते हैं तो यह BE भी माध्यिका हो जाएगा, क्योंकि देखो यह इसके बराबर है तो यह माध्यिका नहीं हो जाएगा। चलिए तो हम लोग पहले लिख लेते हैं क्या दिया हुआ है और क्या सिद्ध करना है। दिया है त्रिभुज ABC में E माध्यिका AD का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है area of triangle BED one fourth होगा area of triangle ABC का, यानी देखो BED इसका क्षेत्रफल इस पूरे का एक चौथाई होगा। चलिए अब इसका प्रमाण देखते हैं, है ना। हमें पता है कि त्रिभुज की माध्यिका, त्रिभुज की माध्यिका उसे दो समान क्षेत्रफल वाले त्रिभुजों में बांटती है, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि चूंकि AD त्रिभुज ABC की माध्यिका है, तो यहां से area of triangle ABD बराबर हो जाएगा area of triangle ACD। ये ABD का क्षेत्रफल ACD के क्षेत्रफल के बराबर होगा, यानी पूरे का हाफ होगा, त्रिभुज ABC के क्षेत्रफल का हाफ होगा, समझे ना, पूरे का आधा ही ना हो जाएगा जी। यह इसके और यह इसके बराबर है, ABD और ACD बराबर है, तो यानी पूरे के हाफ होंगे ये दोनों। चलिए अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दिया है कि E AD का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है, तो जब ये मध्य बिंदु है तो यह इसके बराबर, यानी कि यह BE, इसलिए BE त्रिभुज BDA की माध्यिका है।
देख लीजिए बी डी ए की कौन हो जाएगी, बी माध्यिका हो जाएगी। तो यहाँ से हम लोग या इसका क्षेत्रफल इसके क्षेत्रफल के बराबर, यानी कि इसका क्षेत्रफल पूरे का आधा हो जाएगा। Area of triangle B E D, B E D half हो जाएगा area of triangle A B D के। अरे यह और यह बराबर होगा, इसका मतलब इस पूरे का हाफ ही ना होगा जी। चलिए अब देखो मैं क्या करता हूं, area of triangle B E D बराबर में one by two area of triangle A B D के जगह हम लोग ये भी तो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो इसको हटाकर यहाँ पे मैं लिख देता हूं one by two area of triangle A B D को हटाकर one by two area of triangle A B C. तो यहां से हो जाएगा area of triangle B E D one fourth होगा area of triangle A B C के। यह आपका प्रमाणित हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर।